कंसाइडर करते हैं, ठीक है। ये हो गई आपके डेल की वैल्यू, यानी कि डेल ऑपरेटर की वैल्यू। अब ये जो डेल ऑपरेटर है इसे तीन तरीके से ऑपरेट किया जाता है, ठीक है। ये, ये जो डेल ऑपरेटर है इसे तीन तरीके से ऑपरेट किया जाता है। पहले तरीके को हम बोलते हैं gradient of a scalar field, short में या प्यार से ग्रेड भी बोलते हैं, ठीक है। इसे शॉर्ट में प्यार से ग्रेड बोला जाता है। तो ये हो गया आपका ग्रेड, यानी कि gradient of scalar field. Suppose कीजिए आपके पास कोई फंक्शन है, फाई फंक्शन है, ये, ये जो फाई फंक्शन है ये एक स्केलर क्वांटिटी है सपोज करते हैं, और इसके जो कोऑर्डिनेट है वो X Y and Z coordinate है, ठीक है। तो ये जो आपका Gradient ऑफ फाई होता है, तो यानी अगर हमें किसी चीज़ का Gradient निकालना है, Gradient इसको हम लिख लेते हैं ठीक से, Gradient ऑफ फाई अगर हमें निकालना है किसी फंक्शन में, ठीक है, तो जो Gradient ऑफ फाई होता है वो आपका इक्वल होता है डेल ऑपरेटर डॉट फाई के। इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर डेल ऑपरेटर जो है वो Gradient ऑफ फाई, मतलब फाई को क्या करा रहा है यहाँ पर ऑपरेट करा रहा है। तो इसकी जो वैल्यू अगर निकालोगे तो देखो डेल ऑपरेटर की वैल्यू कितनी होती है, ये होती है, तो इसको हम लिख सकते हैं I cap del upon del x plus j cap del upon del y plus k cap del upon del z. ये आ गई आपके डेल ऑपरेटर की वैल्यू। और फाई की जो वैल्यू होगी वो हम पुट करेंगे, अगर नहीं दे रखी होगी तो सिंपल ऐसे ही करेंगे। तो ये जो फंक्शन निकल के आएगा वो हो जाएगा I cap del phi upon del x plus j cap del phi upon del y plus del, uh, phi upon del z k cap. तो ये क्वांटिटी जो निकल के आई वो आपकी कहलाएगी Gradient. ये क्लियर है कहानी आता?